IPL 2024 के 38 वे मुकाबले में मुंबई इंडियन्स की टीम 189 रन बना कर भी हार गई राजस्थान रॉयल्स ने अपने घर में एक विकेट खोकर 19.4 ओवर में ये टार्गेट चेस कर दिया इस मुकाबले में भले ही मुंबई इंडियन्स हार गई हो लेकिन युवा बलेबास तिलक वर्मा ने अपनी बैटिंग से फैंस का दिल जीता और सभी का दिल जीत लिया उन्होंने 45 गेंदों पर 5 चोके और 3 छक्के लगाए इस पारी के डम परवे IPL इतिहास ने सबसे कम उम्र में 1000 रन पूरे करने वाले तीसरे युवा बैटर बन गए हैं सबसे कम उम्र में 1000 IPL रन है पहले रुशब पंथ 20 साल 218 दिन दूसरे यशस्वी जैसवाल 21 साल 130 दिन तीसरे तिलक वर्मा 21 साल 166 दिन तीलक वर्मा बाए हाथ के युवा बल्ले बाज है आंधरा के गुंटूर में जनमे इस क्रिकेटर ने 2022 में दिल्ली कैपिटल्स के खिलाफ मुंबई इंडियन्स के लिए डेब्यू किया था तब से वे इसी टीम के साथ हैं टीम इंडिया के लिए भी डेब्यू कर चुके हैं उन्होंने चार वंडे और सोलर T20 मैच खेले चार वंडे में उनके नाम 49 रन है जबकि सोलर T20 मैचों में 336 रन बना चुके हैं तिलक वर्मा ने IPL के 33 मैचों में 1013 रन बनाए हैं उन्होंने 40 पॉइंट 52 की औसत और 146 पॉइंट 49 के स्ट्राइक रेट से बैटिंग की है वे 5 अर्धश तक जमा चुके हैं उनके बल्ले से 74 चौके और तिरपन छक्के भी निकले हैं